जैसे कि हमने अे कल पार्ट दो फष्टेवार में आपको एक्स्टेनेशन किया था और आज हम पार्ट वन और पार्ट तो में एक्स्टेनेशन और आज फष्टेवार का कुछ question answer करेंगे तो question answer करने से पहले हमें explanation part 1 और part 2 को अच्छे समझना होगा जिसे आप हमारे पहले वाली वीडियो में देख सकते हैं और तो इसमें आईए हम question number 1 पर पहुंचते हैं question 1 क्या है खिचडी में ऐसन जाड़ा हम पहले कबो न देखनी यहां खिचडी से क्या मतलब निकाल रही हो तो उत्तर इसका है यहां खिचडी से मतलब मकर संक्रांती से है नामक तेवार से है question 2 क्या कभी ऐसा हो सकता है कि सूरज बिल्कुल ही न निकले अगर ऐसा हो तो चारों तरफ अंधेरा छा जाएगा ठंड बढ़ जाएगी लोगों के लिए काम करना मुश्किल हो जाएगा जीवन की रफतार थमशी जाएगी अपने सांथियों के साथ बातसीत करके लिखो तो इसका उत्तर आप लोग सौयम लिखेंगे क्योंकि ये अपने सांथियों के साथ अपने दोस्तों के साथ आपको बातसीत करना है और फिर इसका उत्तर लिखना है तो आप चलते हैं next question question number three बाहर देखने से समय का अंगाज़ा क्यों नहीं हो रहा था जिनके पास घड़ी नहीं होती कि वे समय का अनुवान किस तरह से लगाते हैं तो पुराने जमाने में आप लोग देखे होंगे जब घड़ी का यह नहीं बना था अविश्कार नहीं हुआ था तो पुराने जमाने के लोग कैसे समय का अंदाज़ा लगाते रहे होंगे तो वो तो सुरज को ही देखकर अंद बाहर देखने से समय का अंदाजा इसलिए नहीं हो रहा था क्योंकि सूरज नहीं निकला था जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अंदाजा सूरज की गती और उसकी चमक से लगाते हैं अब है तुम्हारी जुआन नंबर का आज यह लोग के उठे का नई का तो आप इसे अपनी भासा में कैसे बोलेंगे आज यह लोग उठेंगे नहीं क्या ऐसे और नंबर का है नंबर का जब भार के देख केरा के पत्ता आईल की ना इन वाकियों को आपने घर की भासा में लि देख जाओ और देखो की केला का पत्ता आया की नहीं तो इसे आप लिख लीजिए अब आते हैं भारत तेरे रंग अनेक प्रिशन एक विविदता हमारे देश की पहचान है फसलों का तेवहार हमारे देश के विविद रंग रूपों का एक उदाहरण है नीचे विविदत के कुछ और उदाहरण दिये गए हैं पांच-पांच बच्चों का समूह एक-एक उदाहरण लें और उस पर जानकारी कर्टी करें जानकारी चित्र, फोटोग्राप, कहानी, कविता, सूचना परक्सामग्री के रूप में हो सकती है हर समूह इस जानकारी को कक्षा में प्र भासा, भारत में अनेक भासाइं बोली जाती हैं, उदाहरण के लिए कौन-कौन से भासाइं बोली जाती हैं, हिंदी, मराथी, पंजाबी, कंणर, तिल्गु, आदी, और हिंदी यहां की मुख भासा है, क्योंकि यह अधिक्तम लोगों द्वारा बोली जाती है, यह हमारी राश्ट भासा भी है, तो यहां की राश्ट भासा क्या है, हिंदी है, क्योंकि यहां बहुत अधिक्तम लोगों के द्वारा भात में अने वाले अधिक्तम लोगों के द्वारा बोली जाती है, आव आते हैं कपड़े, कपड़े यहां के लोग विवित प्रकार के कपड़े पहनते हैं। उदारण के लिए दच्छिन भारत में लूंगी पहनी जाती है। उत्तर भारत में सलवार कमीज पहना जाता है। घाघरा चोली, कुर्ता पैजामा, आदी पहने जाते हैं। अब है नेस्ट थार्ड नम्बर है नया वर्स हिंदी कैलेंडर के अनुसार नया वर्स होली के दिन होता है। यह भिन भिन नामों से जाना जाता है। तो नया वर्ष कब होता है? होली के दिन होता है। और विहिन प्रदर्शों में विहिन नाम से भी जाना जाता है। अब है हमारा भोजन। भोजन यहां भोजन में वीद्धा देखने को मिलती है। दच्छी भारत में इडली, डोसा, मसहूर है। तो उत्तर भारत में चावल, डाल, रोटी, सबजी, राजमा आदी पसंद से खिलाए जाते हैं और वहीं देखे हम लोग पस्चिन बंगाल में तो पस्चिन बंगाल में चावल, मचली, बड़े सौक से खायाता है तो इस उत्तर को भी आप अपने कॉपी में नोट करते जाएए अब आते हैं नमबर प्रेशन दो पर तो प्रेशन दो क्या है? तुम्हें कौन सा तेवहार सबसे अच्छा लगता है और क्यों? इस दिन तुम्हारी दिनचर्या क्या रहती है? तो आप इसे अपने जो भी आपको जो तेवहार अच्छा लगता है आप उसके बारे में भी लिख सकते हैं यहाँ पर हम होली के बारे में लिख रहे हैं जिसको होली पसंद है तो उत्तर हमारा होली का तेवहार मुझे सबसे अच्छा लगता है क्योंकि इस दिन लोग उंच नीच का विचार भूल कर एक दूसरे के गले मिलते हैं और फुसिया मनाते हैं इस दिन मैं सुबह से ही काफी सक्री रहती हूँ तरह तरह की पिचकारियों में रंग भर कर लोगों पर फेंकते हैं और क्या होता है स्वादिष्ट पकवान खाता हूँ और नए कपड़े पहनता हूँ तो होली के बारे में हुआ यह तो आज आप बस प्रिश्ण दो कर तक करिए और इससे आगे का प्रिश्ण उत्तर हम अपने पार्ट दो में समझाएंगे जिसे आप अपनी कॉपी में करते जाएगा लेकिन आज आप यहां तक कंप्लीट कर लीजिए ओके धन्यवाद आपका दिन सुगो